एफएम पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको दो ऐसी बातें बताने जा रही हूँ जो आपके जीवन को बदल सकता है। अगर आप इन दोनों बातों को ध्यान में रखेंगे और इन्हें अमल में लाएँगे तो आपका जीवन बिल्कुल वैसा ही हो सकता है जैसा कि आप इसकी कल्पना करते हैं। पहली बात प्रार्थना या Prayer से रिलेटेड है। हम अक्सर यह शिकायत करते रहते हैं कि हमारी प्रार्थना सुनी नहीं जाती या जो हम चाहते हैं उसके उल्टा ही होता है। अगर आपके साथ भी ऐसा ही कुछ होता है या हो रहा है तो आपको मेरी दोनों बातें बड़े ध्यान से सुननी चाहिए। प्रार्थना करते वक्त अक्सर हम एक बड़ी गलती करते हैं, अनजाने में या अपनी नासमझी में हम वह मांगते रहते हैं जो हमें नहीं चाहिए होता है। हम अपने प्रार्थना में अपनी कमियों को दर्शाते हैं, जैसे कि हम यह दिखाते हैं कि हम किसी बात से परेशान हैं और उस परेशानी से मुक्ति के लिए प्रार्थना करते हैं। हम अपने प्रार्थना में अपनी परेशानी का ज़िक्र करते हैं और यही पर हम भूल कर बैठते हैं। हमें नकारात्मक प्रार्थना से बचना चाहिए और अपनी प्रार्थना को सकारात्मक बनाना चाहिए। मान लीजिए अगर आपको अंधेरे से डर लगता है तो आपको अंधकार से मुक्ति के बजाय प्रकाश या रोशनी के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आप अपनी प्रार्थना में जिस बात का ज़िक्र करते हैं, आपका फोकस जिस बात पर होता है, वही बढ़ता है। अगर आप रोशनी के लिए प्रार्थना करते हैं तो अंधकार खुद ब खुद कम होता जाएगा और खत्म हो जाएगा। तो आज आप खुद से एक प्रॉमिस कीजिए कि अब से आप हमेशा सकारात्मक प्रार्थना करेंगे। अब हम दूसरी इम्पोर्टेंट बात पर चलते हैं। दूसरी ज़रूरी बात है प्रत्युत्पन्न मतिस्व या प्रेजेंस ऑफ़ माइंड। अगर आप अपने थॉट पैटर्न्स पर ध्यान देंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारा मन यानी माइंड किसी पेंडुलम की तरह पास्ट और फ्यूचर में डोलता रहता है। लेकिन पास्ट तो बीत चुका है और फ्यूचर तो अभी आया नहीं है, इसलिए जो मन वर्तमान में यानी प्रेजेंट मोमेंट में नहीं है, उसकी प्रार्थना भी पास्ट और फ्यूचर में चली जाती है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रार्थना असरदार हो, प्रभावी हो, तो आपको अपने मन को अभी में यानी प्रेजेंट मोमेंट में स्थिर करना चाहिए। यह इतना आसान नहीं है। माइंड को प्रेजेंट मोमेंट में स्थिर करना बड़ा ही कठिन होता है, लेकिन इसका एक सरल आसान तरीका भी है। इसके लिए आपको थोड़ा अभ्यास करना होगा।
मन को स्थिर करने का सबसे आसान तरीका है अपने श्वासों यानी ब्रीथ पर फोकस करना बिना उसको प्रभावित किए। आपको सिर्फ अपने आते जाते श्वास को महसूस करना है। यह ध्यान की एक पद्धति है जिसको विपत्सना कहते हैं। अगर आप यहाँ बताए गए दोनों बातों पर ध्यान देंगे तो जल्दी ही आप अपने जीवन में पॉजिटिविटी महसूस करने लगेंगे और आपकी प्रार्थना कभी भी अनसुनी नहीं जाएगी।
Funday Moon.